C for comedy, C for Charlie Chaplin, the legendary comedian, या फिर यूं कहो कि कॉमेडी के बेताज बादशाह, the king of comedy. वो भी उस दौर में जब फिल्में मूक बना करती थी। आप इमेजिन कर सकते हो बिना बोले जिंदगी जीना कितना कठिन हो जाता है। क्या बिना बोले जो पकवान आपके पसंदीदा हैं वो इतनी आसानी से मांग सकते हो? नहीं मांग सकते। कहते हैं ना कि डंके की चोट पर सफलता नहीं मिलती, खामोश मौन और धैर्य रखकर सफलता मिलती है। बिना बोले सब कुछ कह देने की कलाकारी को लेकर उन्होंने पूरी दुनिया में खूब खुशियां बांटी हैं। लोगों के दिलों में इस तरह बसे कि उनका नाम जुबां पे आते ही होठों पे मुस्कान आ जाती है। और ये सब कुछ इतना आसान लगता है, पर इतना आसान था नहीं। इतने कम समय में वो नाम कमाना और दूसरा उस नाम को आज तक बरकरार रखना, ये चीज़ बताती है कि उन्हें अपने काम से कितना ज़्यादा प्यार था। यहाँ ना एक बड़ा सीधा सा motivation जनरेट होता है कि जिस व्यक्ति ने ना अपने समय और खुद पे जिसने भी दिल लगा के पूरी ईमानदारी से काम कर लिया ना, उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो फेल कर दे। ऐसे व्यक्ति को ना सफलता मिलती नहीं है, ढूंढते हुए उनके पास आती है। टूथब्रश जैसी मूंछ, बॉलर हेड, बांस की छड़ी और हंसा देने वाले चलने के अंदाज के साथ साथ दूरदर्शी निर्देशकीय सोच ने चार्ल्स स्पेंसर चैपलिन को विश्व सिनेमा में charlie chaplin के रूप में अमर कर दिया। charlie chaplin का जन्म 16 अप्रैल 1889 को लंदन में हुआ था। मां हैना चैपलिन और पिता Charles Spencer Chaplin senior music hall में गाते और अभिनय करते थे। शुरुआत के 3 वर्षों को छोड़कर चार्ली का बचपन बहुत ही मुश्किल गुजरा था। एक बार जब मां गाना गा रही थी तभी उसकी आवाज़ बंद हो गई, वो स्टेज पर गाना ना गा सकी। बाहर बैठे दर्शक जोर जोर से चिल्लाने लगे। ऐसे में मैनेजर ने लगभग 5 साल के चार्ली को स्टेज पर खड़ा कर दिया। इस प्रकार पहली बार चार्ली दर्शकों से मुखातिब हुए। 5 साल का बच्चा, इमेजिन कर सकते हो इतने लोगों के सामने खड़ा होना। उसने अपनी भोली आवाज में मां के गाने की नकल की, जिसे दर्शकों ने खूब पसंद किया और स्टेज पर सिक्कों की बारिश होने लगी। यही चार्ली की पहली कमाई थी। शायद तभी चार्ली के बाल मन ने हास्य के उस सिद्धांत को गढ़ लिया था कि असल में जो बातें दुख का कारण होती है ना, वो नाट्य या फिल्म में हास्य का कारण बनती हैं। यही वजह है कि आगे चलकर चार्ली की फिल्मों में दुख, दरिद्रता, अकेलापन और बेरोजगारी का चित्रण किया गया है। माता पिता के अलग हो जाने से चार्ली का बचपन बहुत मुश्किल में गुजरा था। charlie chaplin बेहद कम उम्र से ही स्टेज शो करना शुरू कर दिया था। मात्र 19 साल की उम्र में उन्होंने एक अमेरिकन कंपनी के साथ काम करना शुरू किया। जिंदगी में ना कुछ भी तय नहीं होता, बस हमें समय के साथ ढलना पड़ता है, अपॉर्चुनिटी ग्रैब करनी पड़ती है। अगर उस दिन वो 5 साल का बच्चा साहस ना दिखाता, स्टेज पे गाता नहीं, तो आज शायद वो दुनिया के दिल में राज नहीं करता। चार्ली वैसे तो दुनिया में खुशियां बांटते थे, लेकिन उनका निजी जीवन हमेशा कठिनाइयों से भरा रहता था। चार्ली पर FBI द्वारा की गई जांच की 2000 पेज की रिपोर्ट में ऐसा दिखाया जाता है कि उनका संबंध कम्युनिस्ट पार्टी से था। चार्ली को कम्युनिस्ट होने के आरोप में अमेरिका में इस तरह सताया गया कि 40 साल इस देश में बिताने के बाद भी उन्हें हार कर स्विट्जरलैंड में जाकर बसना पड़ा। दुनिया के दिलों में राज करने वाले चार्ली अमेरिका में अपनी जगह नहीं बना पाए।
अनेकों कठिनाइयों को झेलते सहते हुए भी उन्होंने अपने काम पर अपनी निजी जीवन का असर नहीं होने दिया। इसलिए शायद चार्ली वो मुकाम पर बैठे हैं जहां पहुंचना इतना आसान नहीं। charlie chaplin भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में महात्मा गांधी की भूमिका से काफ़ी प्रभावित थे, इसलिए महात्मा गांधी का बहुत सम्मान करते थे। जिंदगी को हंस के जीना और इस तरह से जीना कि अंदर जो परेशानियां छुप के बैठी हैं, जो अक्सर रातों में परेशान करती हैं, अकेले में परेशान करती हैं, उनको ये महसूस होने लग जाए कि ये शख्स अपने मुकाम में इतना व्यस्त है कि इसे हमारी कोई परवाह ही नहीं है। और ये दुनिया का नियम है कि जिस चीज़ की हमें परवाह नहीं होती ना, वो हमें छोड़कर चली जाती है। मत करो परवाह ये आती आती परेशानियों की, परवाह करो तो सिर्फ अपने मुकाम की, अपनी सफलता की, जो charlie chaplin ने करी थी, सिर्फ अपने मुकाम को हासिल करने की। कितनी भी परेशानियां आई, कितना ही तिरस्कार हुआ, लेकिन वो फोकस्ड रहे अपने काम को लेकर, अपनी सफलता को लेकर। बस यही करना है हम सबको भी अपनी लाइफ में। पहला, समय को बर्बाद नहीं करना है। दूसरा, खुद पे इतना काम करना है कि कुछ और करने का समय ही ना रहे हमारे पास। किसी ने मुझसे कहा था कि जिस दिन तुमने टाइम की वैल्यू समझ ली ना, 50% सक्सेस तुम्हें तभी मिल जाएगी, और ये मैं फील भी करता हूँ। आखिर वो दिन आया जब ये महान आत्मा दुनिया की जुबां में अमर होकर इस दुनिया को छोड़कर चले गए। 25 दिसंबर 1977 को मौत की गहरी नींद में सो गए। The great comedian Charlie Chaplin. Charlie Chaplin के विचार बहुत ही उज्जवल थे। उनके विचार हमेशा लोगों को एक अच्छा जीवन जीने के लिए प्रेरित करते थे, जिनमें से इनके बेस्ट 5 जो मुझे बहुत ही प्रेरणा देते हैं। मैं हमेशा बरसात में घूमना पसंद करता हूँ ताकि कोई मुझे रोते हुए ना देख सके। हंसी के बिना बिताया हुआ दिन बर्बाद किया हुआ दिन है। किसी आदमी का असली चरित्र तब सामने आता है जब वो नशे में होता है। शीशा मेरा सबसे अच्छा मित्र है, क्योंकि जब मैं रोता हूं तो वह कभी हंसता नहीं। मेरा दर्द किसी के हंसने का कारण हो सकता है, पर मेरी हंसी कभी भी किसी के दर्द का कारण नहीं होनी चाहिए। बाकी यहां तक पहुंच गए हो तो इसका मतलब वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया है, तो आपसे निवेदन है कि अंगूठे वाला बटन दबा के इसे लाइक जरूर करें। बाकी अपने दोस्तों और लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दूसरा, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। बाकी charlie chaplin की तरह हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और ज़िंदगी के अनमोल विचारों को रोज़ अपनी ऊर्जा में शामिल जरूर करें और अपने अंदर के motivation को हमेशा जगाए रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में। God bless you all.